देज ताकतवर और प्रीमियम मोडरसाइकिल्स लाने से पहले कावासाखी को भारत में कुछ छोटी हलकी बाइक्स बेचने के लिए जाना जाता था इन मोडरसाइकिल्स को असी के तशक में बजाज आटो के साथ साज़दारी में पेश किया गया था लेकिन अब वो पुरानी बात है और 2017 से कावासाखी देश में अपने दम पर बिक्री कर रही है जाद अतर प्रीमियम बाइक्स की लेकिन कावासाखी ने अब ये तै किया है कि वो एंट्री लेवल सेग्मेंट में वापस आएगी और कंपनी ने एक बहुत ही पॉपिलर सेग्मेंट को चूज किया है अपने वापसी के लिए जो की है मॉडरन क्लासिक सेग्मेंट हाला कि रॉयल एंट्फिल का इस सेग्मेंट काफी दबदबा है कई सारे नए ब्रैंड्स भी हैं जैसे की जावा एस्डी और टीवियस जो अपने बाइक जैसे की 42 हो यार टीवियस की रोनिन हो उनके साथ अभी भी सेग्मेंट में है और काव पासा कि इन मॉडल्स के साथ कंपीट करेगी अपने इस कंटेंडर के साथ जो की है डव्लीव वन सेवेंटी फईव देखने में डव्लू वन सेवेंटी फाइफ साट के दशक में आई कंपनी की डबलू सिरीज मोडरसाइकल्स की याद दिलाती है इसके रेट्रो डिजाइन में टियर ड्रॉप आकार की पेट्रोल टंकी एहम है जिस पर गोल्ड पिन स्ट्राइप्स और डबलू इंसिग्निया देखा जा सकता है यहां सिंगल पीस फ्लाट सीट और क्लासिक पी शूटर एक्सॉस लगा है जो बाइक के क्लासिक डिजाइन की और इशारा करता है काफी सारे मॉडरन एलिमेंट्स भी है जैसे की सिंगल यूनिट डिस ब्रेक अपफरंट जो की ABS के साथ आता है लेकिन हां सिंगल चैनल ABS है क्योंकि पीछे आपको ड्रम रिउनिट मिलता है साथी साथ plastic कॉलिटी भी अच्छा है कुछ जगों पर और बहतर हो सकते थे लेकिन लाजने काफी अच्छा है मिरेर्स भी काफी रेइट्रो स्टाल के राउंड से मिरेर्स है ओवराल बाइक काफी अच्छा दिखता है, काफी रेट्रो लुक इसका काफी अच्छा दिखता है, especially इस लाल रंग के W175 में एक 177 सीसी का सिंगर सिलिंडर एर कूल एंजन दिया गया है कागस पर इस एंजन के आकड़े बहुत जादा तो नहीं लगते, लेकिन बाइक काफी हलकी भी है परफॉर्मेंस पुरी नहीं है, लेकिन इससे भी बढ़िया बात है एंजन का रिफाइन्मेंट अगर हम एंजन की बात करें तो ये काफी रिफाइन्ड मोटर है ये एक 177cc का एर कूल सिंगल सिरिंटर यूनिट है, जो कि अरॉन 12.8bhp बनाता है, अरॉन 13Nm का टॉर्क भी देता है काफी रिफाइन्ड है, इसके साथ एक 5-speed का गेर बॉक्स भी मिलता है, जो कि काफी स्मूध है, इन दोनों का मिला काफी अच्छा है, जब चलाते है काफी मज़ा आता है रिफाइन्मेंट की तो हमें कोई कमी नहीं लगी, लेकिन हाँ, गाडी में थोड़ा और लो एंड टॉर्क होना चाहिए था, एस्पेशली क्योंकि आप इसे जाहते सीटी वे चलाएंगे, और वहां पे लो एंड टॉर्क की काफी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि गाडी म हमें काफी सारा टॉपेंड पावर भी नहीं है, यह आराउंड टॉर्क होता तो गाडी को चलाने में और मज़ा आता, लेकिन हमें इसका रिफाइन्मेंट लेवल काफी अच्छा लगा, वाइब्रेशन्स तो बिलकुल नहीं है, इवन जब आप हायर डिजिट के स्पीड पर चलाते हैं, तभी भी आपको जादा वाइब्रेशन्स मेहसूस नहीं होगा, स्पीड की बात करें तो यह आराउंड 100-102 तक जा सकती है, पर वो उतना ही उसका लिमिट है, ओवरॉल परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, रिफाइन्ड है, लेकिन हाँ थोड़ा और बहतर हो सकता था, टेबलू 175 खराब सड़कों का भी आसानी से सामना कर लीती है, हाला के सस्पेंशन जादा आराम दे सवारी देने के लिए तयार किया गया है, पतले टायरों के बावजूद बाइक की हैंडलिंग काबिल तारीफ है, और तेज रफदार पर भी भरोसा बना रहता है, ब्रेक से आपको कोई खास शिकायत नहीं होगी, हाँ अगले डिस्क में थोड़ी सुधार की गुंजाईश है, कावसा की W175 दो रंगों में आई है और कीमतें 1,47,000 रुपए एक शोरूम से शुरू होती है, हाँ 117 सीसी बाइक के लिए कुछ महंगी लगती है, लेकिन W175 में बढ़िया लुक्स के साथ बहुत रिफाइन एंजन मिलता है और एक किसी की पहली मोड़साइकल आराम से बन सकती है, लेकिन तकरीबान इसी कीमत पर रोयलेंड फिल्ड हंटर 350 और TVS रोयलेंड की मौजूदगी मुकाबले को आसान नहीं बनाती, इनके एंजन मी ज आसाइम पर रिफन एंजन मी जड़ी लेकिन पर रहेंड कर रोयलेंडे लाइन एंजन